Good morning everyone. तो यहाँ पे मार्केट ओपन हो चुका है। ओपन होते ही Bank nifty में थोड़ा बहुत हमें बाइंग सेलिंग नज़र आ रहा है और nifty के अंदर भी कहीं ना कहीं सेलिंग आना शुरू हो चुका है। तो मैं यहाँ पे ट्रेड लेना शुरू करता हूँ। रिस्क मुझे यही नज़र आ रहा है कि गलती से अचानक से क्लोजिंग प्राइस का ब्रेकआउट वगैरह ना हो जाए, उसमें प्रॉब्लम हो सकता है। अदरवाइज़ हम यहाँ पे ट्रेड ले सकते हैं। मैं यहाँ पे ट्रेड लेने की कोशिश करूँगा सैंतालीस सौ का पुट, जो कि हमें मिलता है 136 के आसपास। एक्सपायरी रहता है तो आपको ये ध्यान रखना चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा कि साइडवेज होगा तब मार्केट आपके अपोजिट भी ना जाए तब भी लॉस हो सकता है। बस इतना ही डिफरेंस रहता है option buying और सेलिंग में कि साइडवेज ना हो। मोमेंटम आएगा तो option buying में हमेशा बेनिफिट होगा आपका। इवन अपोजिट भी मोमेंटम आएगा तब भी इतने प्रीमियम आपके कम नहीं होते, लेकिन अगर साइडवेज होकर ऊपर निकल जाए मार्केट तो फिर टाइम नहीं लगता, लॉस भी जल्दी हो जाता है। और प्रॉफिट अगर बनाना है तो मोमेंटम को आपको कैप्चर सही से करना होगा। nifty का थोड़ा हम एक्स्ट्रा क्वांटिटी रख सकते हैं। तो बात कर लेते हैं कि यहाँ पे हमने पुट साइड का ट्रेड क्यों बनाया है, क्या सबसे अच्छा पुट साइड का ही ट्रेड है। देखिए ज़्यादा अच्छा तो तब होता है या तो ये अपना ये जो अपसाइड का मोमेंटम करा ये ना करता तो और भी बेस्ट होता है, लेकिन कभी-कभी हो जाता है ग्रीन कैंडल वगैरह बन जाते हैं, थोड़ा बायर ट्राई करते हैं। क्यों करते हैं? क्योंकि 47,000 का लेवल आसपास होता है तो उन्हें भी होप होता है कि चलो हम ट्राई करते हैं, क्या पता मार्केट को हम ऊपर ले जाएं, तो उनके ऊपर भी विश्वास होता है। देखिए ऑपरेटर के सामने भी ऑपरेटर रहता है, रिटेल के सामने भी रिटेल रहता है, तो वैसा ही यहाँ पे होता है कि 47,000 को मे बी बायर थोड़ा कोशिश करेंगे अगर इसको होल्ड कर पाएँ तो मार्केट को बचा लेंगे। अब देखिए हमारे लिए वो बचाएंगे नहीं बचाएंगे वो कहानी बात की रहेगी, लेकिन हमें क्या लगता है कि यहाँ पे जो सेल वगैरह करके बैठे हैं इनके अंदर भी काफ़ी अच्छा कॉन्फिडेंस है और बायर के पास क्या है, केवल 47,000 का लेवल है। अगर ये टूटा तो इनका होप टूट जाएगा। तो अब डिपेंड करता है कि बायर पैसा कितना लगाने वाला है। अगर बहुत ज़्यादा पैसा लगा देगा फिर तो मे बी 47,000 को होल्ड कर ले, अदरवाइज क्या होगा ये ब्रेकडाउन वगैरह में कन्वर्ट हो जाएगा और अगर ब्रेकडाउन वगैरह में कन्वर्ट होगा तो हमें एक अच्छा मोमेंटम देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे बात एसएल की नहीं हो रही है, यहाँ पे बात हो रही है कॉन्फिडेंस की, ठीक है। एसएल तो आप देखिए बायर ने भी ट्राई कर रखा है, पैसा लगा रहा है, अपसाइड का मोमेंटम करने की कोशिश कर रहा है, बायर भी अपना पैसा लगा रहा है, सेलर ऑलरेडी लगा के बैठा है, इसके अंदर भी अच्छा कॉन्फिडेंस है क्योंकि ये तो ऑलरेडी प्रॉफिट में बैठा होगा। तो जिसके अंदर जितना ज़्यादा कॉन्फिडेंस है उसको टारगेट करना उतना ही ज़्यादा मुश्किल होता है। यहाँ पे हमने ये भी समझा है कि कॉन्फिडेंस सेलर में ज़्यादा है, बायर का कॉन्फिडेंस हो सकता है कि पैसा लगाने वाले में अगर लगाया तो कुछ ना कुछ तो उसने देखा ही होगा मार्केट के अंदर कि मुझे यहाँ पे अपना कैपिटल लगाना है, ऑपरेटर ने लगाया चाहे किसी ने भी लगाया तो उसने पैसा लगाने की हिम्मत तो किया है, लेकिन उसका हिम्मत टूट सकता है अगर मार्केट 47,000 के नीचे आ जाए। और यही हम चाहते हैं कि मार्केट के अंदर नीचे आएगा तो हम टारगेट वगैरह हिट कर सकते हैं। यहाँ पर बैठकर डायरेक्टली सेलर को टारगेट करना हम कर नहीं पाएंगे, वो अगर मोमेंटम आ जाएगा तो आने वाले दिनों में देख लेंगे। अभी मेरा ऐसा कोई प्लान नहीं है, इसीलिए मार्केट के अंदर पुट साइड का ट्रेड बनाया कि अगर यहाँ पे कोई बाय वगैरह करेगा तो उनके एसएल ज़्यादा से ज़्यादा कहाँ पे मिलेंगे, 47,000 के नीचे मिलेंगे। और यहाँ पे अगर एसएल मिलते हैं तो कहीं ना कहीं हमारा टारगेट हिट हो सकता है। सेलर ऑलरेडी अच्छे प्रॉफिट में बैठे, अच्छे कॉन्फिडेंस कॉन्फिडेंस में बैठे, इनको टारगेट करना मे भी हमारे लिए ठीक नहीं रहेगा। इस प्रकार की साइकोलॉजी बनाकर मैंने ट्रेड किया है। ये कन्फर्म नहीं है कि प्रॉफिट हो जाएगा, लेकिन जिस प्रकार का बना हुआ था चार्ट का स्ट्रक्चर, यहाँ पे ऐसा ही काम किया जा सकता था। यहाँ पे भी आप देखोगे तो सबसे पहले यहाँ पे एक कैंडल मार्केट ने छोड़ रखा था वीक वाला, आपको पता है कि दोबारा से मार्केट नीचे आ जाता है, इसके नीचे अगर कोई ऐसा लगता है। उसके बाद यहाँ पे इक्कीस पाँच सौ का लेवल भी है, इसके नीचे आ जाएगा तो कहीं ना कहीं बायर अपना थोड़ा डर जाएंगे, निकलने की कोशिश करेंगे, तो वो हमारे लिए बेस्ट है, उसमें प्रॉब्लम तो होने वाला है नहीं। और मार्केट नीचे आने की भी कोशिश करें, ऐसे नहीं कि तुरंत हमने काम कर लिया, चाहे हमें कितना भी कुछ भी लगे, ऐसे नहीं कि हम तुरंत भागकर मार्केट के अंदर आ जाएंगे। अगर मार्केट के अंदर कोई ग्रीन कैंडल बन रहा है, वेट करो, कम से कम क्लोजिंग प्राइस का अगर क्रॉस करा है तो वहाँ पे रिस्क बढ़ जाता है हमारा। तो इसलिए मैं वेट कर रहा था, कोई बड़ा कैंडल तो मार्केट नहीं बना रहा, ओपन होती कभी कभी बना देता है, उसमें कोई बड़ी बात नहीं होती, बाहर आ जाते हैं कभी कभी। लेकिन देखिए अब मार्केट नीचे आना शुरू हुआ है तो फोर्टी सेवन थाउजेंड का ब्रेकडाउन वगैरह हो जाए, उसमें हम अच्छा बेनिफिट मार्केट के अंदर उठाएंगे और अपने प्रीमियम वगैरह भी बढ़ने शुरू हो चुके हैं, तो ये अच्छी बात है। लेकिन हाँ, एक्सपायरी दिन जितना जल्दी आपको मोमेंटम देखने को मिले उतना बेस्ट है। बड़ा टारगेट तो देखिए जिस प्रकार का मोमेंटम उसके अकॉर्डिंग हमें डिसाइड करना होगा। कभी कभी मोमेंटम आ जाते हैं, कभी कभी नहीं आते, लेकिन हाँ मोमेंटम आएगा तो एक्सपायरी दिन आपको पता है छोटे प्रीमियम जल्दी बढ़ जाते हैं और हमें बेनिफिट भी जल्दी उठाना पड़ता है। इक्कीस पाँच सौ का लेवल है, ये भी ब्रेकडाउन हो जाए और फोर्टी सेवन थाउजेंड का भी मार्केट के अंदर ब्रेकडाउन हो जाए तो वो हमारे लिए बेस्ट होगा। अगर सपोर्ट वगैरह लेके ऊपर निकल जाता है तो फिर हमें परेशानी ज़्यादा देखने को मिलेगी। तो ध्यान रखिए मार्केट के अंदर चलने देते हैं। ट्रेड आपको समझ में आ गया होगा, साइकोलॉजिकल ट्रेड है और थोड़ा यहाँ पे सिचुएशन को मैंने देखा है कि जो सेल वगैरह करके बैठे हैं इनको डायरेक्टली डेफिनेटली टारगेट नहीं किया जा सकता क्योंकि वो अच्छे प्रॉफिट में बैठे हैं। अगर आपने भी सेल किया होगा तो आपको भी प्रॉफिट नजर आ रहा होगा, आपने भी प्लान बना रखा होगा कि मैं पोजिशन नहीं काटने वाला, ज़्यादा से ज़्यादा आप क्या करोगे थोड़ा बहुत कट कर लोगे, अदरवाइज मुझे लगता है नहीं कट करने वाले। और बायर यहाँ पे ट्राई कर रहे थे कि हम ऊपर ले जाएंगे, देखिए ऑपरेटर हो चाहे कोई भी हो, रिटेल वाले हो कोई भी हो, वो ट्राई कर रहे थे, लेकिन फोर्टी सेवन थाउजेंड के नीचे जाएगा तब इनका भी कॉन्फिडेंस काफ़ी लो हो जाएगा। तो जो कॉन्फिडेंस जिनका वीक है उसी के ऊपर हमें वार करना पड़ता है। जिनका ऑलरेडी हाई है, जो ऑलरेडी प्रॉफिट में बैठे उनको टारगेट करना आसान नहीं होता। और अगर मार्केट टारगेट करता है तो फिर अगले दिन प्लान बनाना पड़ता है कि अब हम दूसरी तरफ चलेंगे, तो वो आगे का प्लान रहेगा। अभी हमारा कुछ ऐसा प्लान है नहीं कि हम सेलर को टारगेट करें, अभी कहीं ना कहीं मार्केट डाउनफॉल कर सकता है, इसीलिए हमने पुट साइड का ट्रेड बनाया। देखते हैं कितना सही जाता है। अभी तक तो हम सही बैठे हैं, इक्कीस पाँच सौ का आपको नजर आ रहा है लेवल का ब्रेकडाउन हो चुका है, फोर्टी सेवन थाउजेंड का वेट कर रहा हूँ कि बायर थोड़ा वीक हो जाए, डर जाए, उन्हें लगे कि अब तो गया मार्केट, और जब वो गया समझेंगे तो वहाँ पे हम अपना टारगेट वगैरह अचीव हो जाएगा। इंट्राडे में यही तो बेनिफिट होता है कि हमें लंबा चौड़ा वेट नहीं करना होता, गैप अप गैप डाउन का अपना स्ट्रेस नहीं लेना होता, डायरेक्ट आपको बेनिफिट हो गया निकल गए, लॉस हो गया निकल गए, प्रॉफिट हो गया निकल गए, तो उसमें आपको बेनिफिट हो जाता है। तो काम करते रहिए, इंट्राडे में भी अच्छा होता है, पोजिशनल भी अच्छा होता है, जो आपको समझ में आए उसमें काम करते रहिए। मुझे इंट्राडे समझ में आता है, इंट्राडे में कर लेता हूँ। पोजिशनल जिसको समझ में आता है उसके लिए भी बहुत अच्छा होता है, क्योंकि पोजिशनल कभी कभी क्या होता है, बड़े बड़े गैप अप या गैप डाउन को कैप्चर कर लेते हैं, और हम सौ सौ पॉइंट में निकल जाते हैं, तो वो उनके लिए बेस्ट होता है। तो ट्रेड सभी अच्छे होते हैं, बस आपको सही जगह पे सही ट्रेड लेना आना चाहिए और इस रिवार्ड को मेंटेन आप करोगे तो आपके लिए बेस्ट होगा। तो अभी चलने देते हैं, आराम से देखते रहते हैं। यहाँ पे देखिए मार्केट ने यू टर्न ले लिया, जितना अच्छा प्रॉफिट हमें नजर आया था उससे ज़्यादा हमें लॉस नजर आना शुरू हो गया। अब देखिए प्रॉब्लम यहाँ पे क्या हुआ, इक्कीस पाँच सौ का मार्केट ने क्विकली ब्रेकडाउन किया और जैसे ही इक्कीस पाँच सौ का ब्रेकडाउन हुआ, यहाँ पे भी सेलर मार्केट के अंदर आए और Bank nifty के अंदर भी कुछ रैंडम सेलर आने की कोशिश किया, जिस वजह से अचानक से हमें मोमेंटम देखने को मिला है। तो मे भी हम अब तो बच नहीं पाएंगे, क्योंकि जब एक लेवल का ब्रेकडाउन हो जाता है और दूसरा अगर होल्ड करना शुरू करे तो समस्या काफ़ी बड़ी हो जाती है। तो लॉस वगैरह हमें बुकिंग करना होगा, लेकिन थोड़ा वो देख लेते हैं क्लोजिंग प्राइस तक तो हमें वेट करना होगा, उसके बाद में भी एग्जिट वगैरह लेंगे। थोड़ा बहुत लॉस तो आज मुझे लगता है ज़्यादा बुकिंग करना होगा हमें, लेकिन क्या कर सकते हैं, ठीक लग रहा था सब कुछ और अचानक से ये जो ब्रेकडाउन वगैरह हुआ इसमें मार्केट में हलचल पैदा हो गई। तो देखते रहते हैं क्या होता है, अभी हमें वेट करना होगा। तो यहाँ पे देखिए मार्केट के अंदर ये जो सेलिंग आ तो रहा है, यहाँ से भी सेलिंग चला था, अब ये सेकंड सेलिंग आना शुरू हुआ है मार्केट के अंदर। या तो ये कंटिन्यू अपने आप को ले जाएगा, अदरवाइज नहीं ले जाता तो हमें अपने पोजीशन वगैरह को काटना होगा। और ऐसा ही कहीं ना कहीं nifty के अंदर हाल है, ये भी काफ़ी ज़्यादा रिकवरी वगैरह कर चुका है, तो यहाँ पे भी हम रिस्क नहीं लेने वाले। तो जस्ट थोड़ा बहुत देख लेते हैं, अगर इस बार ब्रेकआउट वगैरह करता है तो जो भी अपने प्रीमियम वगैरह कम तो हो जाएंगे, अच्छा लो समय नज़र आ रहा है, लेकिन देखना ही पड़ेगा, थोड़ा बहुत देख लेते हैं। ये लास्ट अपना एफर्ट रहेगा, या तो यहाँ से गिर जाएगा मार्केट, यहाँ से अगर रिकवरी करता है तो हम लॉस वगैरह बुकिंग करके निकल जाएंगे। तो यहाँ पे हमें अपना पोजीशन वगैरह कट कर लेना चाहिए, प्रीमियम काफ़ी ज़्यादा कम हो रहे हैं। अब या तो हीरो जीरो करना है वो बैठे देख सकते हैं, या फिर कुछ हो नहीं सकता। सेलिंग में आता हुआ अगर नज़र आता तो वेट कर लेते, लेकिन अब मार्केट बार बार बाइंग में ही जाने की कोशिश कर रहा है, हो सकता है कंटिन्यू मार्केट निकल जाए, रेजिस्टेंस तक भी जा सकता है और भी ज़्यादा जा सकता है, उसका अंदाज़ा लगाना अभी हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो रहा है। हमने ट्रेड मार्केट के अंदर क्यों बनाया था, क्योंकि सेलर अच्छे प्रॉफिट में बैठे थे, डायरेक्टली इनको टारगेट करने का मेरा कोई प्लान नहीं था। छोटा में गैप डाउन देखने को मिला था, अगर कोई डायरेक्टली ऐसा कोई कैंडल पहले बन जाता फिर भी मैं वेट कर लेता, लेकिन ऐसा कुछ बनने की कोशिश नहीं करा था, मार्केट धीरे धीरे करके नीचे आने की कोशिश कर रहा था। मुझे लगा कि बायर अगर ट्राई भी करेंगे तो 47,000 का जैसे नीचे जाएगा वो अपनी होप छोड़ दें और कहीं ना कहीं हमें एक टारगेट देखने का मौका मिल जाएगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। उससे पहले क्या हो गया, nifty के अंदर तो अपना इक्कीस पाँच सौ का ब्रेकडाउन हो गया और जैसे ही ब्रेकडाउन हुआ यहाँ पे जो सेलर का साइकोलॉजी है वो ज़्यादा अच्छे से एक्टिवेट हो गया, तो यहाँ पर भी सेलर ने आने की कोशिश किया और अपना Bank nifty के अंदर की भी सेलर ने ट्राई किया और जैसे ही ट्राई किया मार्केट ने अपोजिट मोमेंटम करना शुरू कर दिया। तो आज तो हम दूसरे तरह लोगों की तरह हम भी ट्रैप हो गए, लेकिन पहले ट्रैपिंग नहीं था। मुझे लगा कि अगर 47,000 का डायरेक्टली ब्रेकडाउन होता तो टारगेट वगैरह भी हिट हो सकता था, हमें एक ठीक ठाक प्रॉफिट नज़र आ भी रहा था, लेकिन ये मार्केट इतना तेज़ी से यू टर्न लिया कि वैसा कुछ हुआ नहीं, मार्केट के अंदर हमें लॉस वगैरह बुकिंग करके भागना पड़ा। तो देखिए चलता रहता है मार्केट के अंदर, ये हमेशा होता है कि आप ट्रेड बनाओगे वहाँ पे लॉस भी हो सकता है, आपका प्रॉफिट बन सकता है। प्रोबेबिलिटी के अकॉर्डिंग ट्रेड करो, प्रोबेबिलिटी के अगर आप आपका ट्रेड अपोजिट चला जाए तो लॉस बुकिंग करके चले जाओ, वो आपके लिए बेस्ट रहेगा। अदरवाइज मार्केट के अंदर अगर हम बैठ के देखते रहेंगे कि मार्केट नीचे गिर जाएगा बढ़ जाएगा, तो वो एक उम्मीद होती है, उम्मीद कभी कभी काम करती है, मोस्ट ऑफ the time नुकसान ज़्यादा देती है। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।